कहते हैं समरथ को नहीं दोष गोसाई। अचानक से अमेरिका में बड़ा बदलाव। एफ थर्टी फाइव से लेकर वो हथियार जो अब तक अमेरिका से बाहर सिर्फ एक देश को दिया था, वो भी देने को तैयार हो गया है अमेरिका भारत को। जानेंगे ये हृदय परिवर्तन कैसे हो गया है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान कह रहा है कि हम भारत का मॉडल अपनाते क्यों नहीं है, भारत की ही तरह चलना चाहिए। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं डूबते को तिनके का सहारा। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान यानी कि कटोरा खान संकट में घिरे अपने देश को देख रहा है एक बार और एक बार भारत की तरफ देख रहा है। कभी भारत की विदेश नीति को देख रहा है तो कभी भारत के आर्थिक मॉडल को देख रहा है। उसे बस यही समझ में आ रहा है कि भारत जो कर रहा है वही सही कर रहा है और भारत के रास्ते पर हम क्यों नहीं चल रहे हैं, पाकिस्तान क्यों नहीं भारत की स्थिति पर पहुंच गया है। अब इन्होंने एक नई बात कह दी है, कहा है कि अगर देश को बचाना है तो जैसे श्रीलंका ने सौंप दिया वैसे ही पाकिस्तान को भारत को सौंप देना चाहिए। खैर ये तो मजाक की बात है, लेकिन हाँ, भारत की विदेश नीति और आर्थिक नीति को लेकर अब इमरान खान का ये कहना है कि हमें उनके नक्शे कदम पर चलना चाहिए। दरअसल कंगाल पाकिस्तान का साथ तो सभी छोड़ रहे हैं, यहाँ तक कि उनके अपने देश के लोग भी छोड़ रहे हैं। विदेशों से निवेश के नाम पर पाकिस्तान में कुछ भी नहीं आ रहा है, वो भी छोड़ दीजिए। विदेशों में बसे पाकिस्तानियों ने अपने देश में पैसे भेजना भी कम कर दिया है। डॉलर की किल्लत और ज्यादा बढ़ गई है। इमरान खान को अब यह लग रहा है कि जिस तरीके से भारत चल रहा है हम वैसे क्यों नहीं चलते हैं। इमरान खान का कहना है हिंदुस्तान और चीन इन दोनों की जब तरक्की शुरू हुई थी तो सबसे पहले इन्होंने माहौल बनाया था जिसमें विदेशों में बसे इनके अपने लोगों ने पहले निवेश किया, इसके बाद दुनिया के निवेशक आए। हमारे सामने ये समस्या है कि हम भी ऐसा कुछ करें, हमारे देश के अंदर ही हमारे पाकिस्तानी क्यों नहीं निवेश करते हैं। वो निवेश करने के लिए यूरोप चले जाते हैं, दूसरे देश चले जाते हैं। भारत का मॉडल हमें अपनाना चाहिए, चाहे वो आर्थिक मॉडल है चाहे वो विदेश नीति वाली मॉडल है। अब इमरान खान सोच रहा है कि किसी तरीके से भारत की स्थिति में पहुंच जाए और ये तभी संभव है जैसे कि श्रीलंका ने अपना देश सौंप दिया भारत को, वैसे ही पाकिस्तान भी अपना देश और सरकार सौंप दे भारत को। पता चलेगा कि भारत ने बिल्कुल ठीक वैसा ही कर दिया जैसा इस वक्त कश्मीर में हो रहा है। कश्मीर में भारत जितना निवेश कर रहा है और डेवलपमेंट के लिए जितना फंड बना रखा है ना, उससे बहुत कम इस वक्त पाकिस्तान को अपने देश को बचाने के लिए चाहिए और आईएमएफ के आगे पीछे गिड़गिड़ा रहा है कि इतना सा पैसा हमें दे दो। खैर, अब दिया बुझता है तो बुझने से पहले फड़फड़ाता है, कुछ वैसा ही हो रहा है पाकिस्तान के साथ। जब समय था तब पाकिस्तान ने ध्यान नहीं दिया, पाकिस्तान को खूब पैसे मिले थे, इसके अपने ही मॉडल से बहुत ज़्यादा पैसे मिल गए थे, अमेरिका ने भर भर कर बोरे भेजे थे, लेकिन इन्होंने उन सारे को या तो अपनी सेना के भ्रष्टाचार में डाल दिया या फिर आतंकवादियों के लिए झोंक दिया, जो कि अब उनके लिए ही काल बन गए हैं। खैर, जहां एक तरफ पड़ोस में ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका का हृदय परिवर्तन कैसे हो गया। अमेरिका भारत और भारत ही नहीं, चीन के खिलाफ जो जो खड़ा है उसके लिए सब कुछ करने को तैयार है। एक समय था जब भारत किसी प्राइम टेक्नोलॉजी की मांग करता था ना, तो अमेरिका मुंह बिचकाकर निकल जाता था। वो भी छोड़ दीजिए, भारत ने कई समय में अमेरिका से मदद मांगी, अमेरिका ने कोई मदद नहीं। भारत जब अपना स्पेस प्रोग्राम चला रहा था तब यही वो अमेरिका है जिसने USSR को मदद करने से रोक दिया था और क्रायोजेनिक इंजन बनाने के लिए भारत को अपने पैरों पर खड़ा होना पड़ा। भारत आगे ना बढ़े इसके लिए अमेरिका ने बहुत उपाय किए थे, जैसे कि भारत के पीछे पाकिस्तान को लगा दिया था। पाकिस्तान को हथियार मिलते थे, पाकिस्तान को पैसे मिलते थे, और वो सब क्यों मिलते थे? इसलिए मिलते थे कि भारत के खिलाफ वो मजबूत तरीके से खड़ा हो सके। और भारत से इतनी गाढ़ी दुश्मनी क्यों? तो इतनी गाढ़ी दुश्मनी सिर्फ इसलिए थी क्योंकि भारत USSR के साथ दोस्ताना रिश्ता रखता था। वैसे तो भारत न तो किसी गुट में शामिल था और न ही किसी युद्ध में, लेकिन जो दोस्ताना रिश्ता रखता था रूस से, इससे अमेरिका चिढ़ा हुआ रहता था। अमेरिका ने कभी भी भारत को कोई इस तरीके की टेक्नोलॉजी नहीं दी जिस टेक्नोलॉजी को वो प्राइम बोलते हैं। आज भी कुछ दिनों पहले तक यही हालात रहे हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है ऑकुस की स्थापना, जहां पर ये न्यूक्लियर सबमरीन की टेक्नोलॉजी साझा कर रहे हैं Australia के साथ। वहां इन्होंने भारत को बाहर रखा और इस बात का मजाक China ने भी बनाया कि भारत के लिए ऑकुस डील नहीं है क्या। हालांकि इसके कई और भी कारण हो सकते हैं। ऑकुस डील में भारत खुद भी शामिल ना होना चाह रहा हो, क्योंकि ये देखने से ही एक सैन्य संगठन लगता है, जबकि क्वाड एक सैन्य संगठन नहीं लगता है। रूस कहीं चिढ़ न जाए, इस वजह से ऑकुस में हो सकता है कि भारत ने एंट्री ना ली हो। लेकिन हाँ, ऑकुस एक न्यूक्लियर सबमरीन की डील थी, इसमें प्राइम टेक्नोलॉजी को साझा करने की बात थी, तो यही कहा गया कि भारत के साथ कभी भी अमेरिका साझा नहीं करेगा। फिर अचानक से अब क्या हो गया? अब ये हो गया है कि चीन आक्रामक होता जा रहा है और अमेरिका को अब टेंशन हो रही है चीन की। तो अमेरिका ने एक व्हाइट पेपर जारी किया है। इस व्हाइट पेपर में क्या है? इस व्हाइट पेपर में China के जो दुश्मन है ना, उनके लिए तो एकदम से मौज आ गई है। अमेरिका ने बैठकर एक लिस्ट बनाया, China को मारने के लिए क्या-क्या चीजों की जरूरत होगी।
भारत को क्या चाहिए होगा, फिलीपींस को क्या चाहिए होगा और देशों को क्या-क्या चाहिए होगा। दो तीन चीजें निकलकर सामने आई। पहली चीज ये निकलकर सामने आई है कि अगर China से लड़ना है तो वायुसेना होनी चाहिए मजबूत, और वायुसेना मजबूत यानी फाइटर जेट तगड़े वाला होना चाहिए। इस वक्त फाइटर जेट को तगड़ा वाला माना जाता है F thirty five. F thirty five की कीमत तो है अस्सी हजार डॉलर के आसपास, इसका एक फ्लाइट का चार्ज बनता है। तो फिर इसको कैसे किया जाए? अब इसके लिए इस व्हाइट पेपर में ये कहा गया कि ना जी, अब खर्चा घट गया है, अब पैंतीस हजार के आसपास हो गया है। दूसरी बात, एफ थर्टी फाइव को लेकर प्रमोशन शुरू कर दिया है अमेरिका ने, ताकि China विरोधी देश अब आराम से खरीदे अमेरिका से कम कीमत पर एफ थर्टी फाइव। कम कीमत पर मिलेगा तो दुनिया के देश खास तौर पर जो China विरोधी हैं वो चाहेंगे कितनी जल्दी हम खरीदें। अब दूसरी बड़ी बात ये रह गई कि China को काउंटर करना है तो नौसेना को मजबूत रखना होगा। अब नौसेना के लिए ऐसा हो कि एंटी शिप वाले जो जेट हैं उनको और भी ज़्यादा मजबूत बनाया जाए। अब पहली बार इतिहास में ऐसा हो रहा है कि अमेरिका भारत के पी एट आई में लॉन्ग रेंज की एंटी शिप मिसाइल लगाने को तैयार है। भारत 12 पी एट आई को ऑपरेट करता है और ये एक सर्विलांस विमान के साथ साथ एंटी शिप विमान भी है, यानी इससे एंटी शिप मिसाइलें दागी जा सकती है। और आपको बता दें, Australia के अलावे भारत वो दूसरा देश है जिसे अब अमेरिका मल्टी मोड सेंसर वाला long range anti ship missile को लगाने की अनुमति दे रहा है। लॉकहीड मार्टिन ने इस मिसाइल को बनाया है जो सबसोनिक है और एयरक्राफ्ट कैरियर हो, ट्रूप ट्रांसपोर्ट शिप हो, गाइडेड मिसाइल क्रूजर हो, इनको आराम से उड़ा सकता है। वैसे तो भारत भी अपना एंटी शिप मिसाइल बना रहा है, लेकिन ये मीडियम रेंज का है और अभी भारत लगाने जा रहा है अमेरिका का long range anti ship missile. वैसे आपको क्या लगता है, क्या अमेरिका सही नीतियों पर चल रहा है? comment कर अपनी राय जरूर बताएं।